एक कंप्यूटर की ऐड देखी जिसपे देखते ही जैसे लव एट फर्स्ट साइट होता है ना, देखते ही मेरा दिल आ गया। मेरा बड़ा बेटा ऑनलाइन देख के आया कि टीवी कितने का है। उन दोनों ने अपनी गुल्लक में से पैसे निकाले और वो पैसे हमें ला के दे दिए। माँ बाप ने यही समझाया था कि टेंथ बोर्ड कर लो बेटा तो लाइफ सेट है, बारहवीं बोर्ड कर लोगे तो लाइफ और भी सेट है। मैं मोनेस्ट्री जाता था या सरोजिनी नगर की मार्केट में तीन सौ चार सौ रुपए की जीन्स लेके मैं ऐसे समझता कि मैंने लीवाइस की दो हज़ार वाली जीन्स पहनी है। पैसे को इन्वेस्ट करना या पैसे को बढ़ाना आज भी नहीं आया। एयरपोर्ट पे जो ट्रॉली होती है इंडिया के एयरपोर्ट्स पे वो फ्री मिलती है, वहां पर उसको स्वाइप करने के लिए भी छह डॉलर की कॉस्ट थी। तू पैसा पैसा करती है, तू पैसे पे क्यों मरती है। अब आप कहोगे उत्कर्ष को आजकल क्या हो गया है, हर दूसरी वीडियो में एक गाने से शुरू करता है। थोड़े टाइम में मैं इंडियन आइडल में जाने वाला हूँ, आप देखते रहना। वेल, आज की इस वीडियो में बात कर रहे हैं पैसे की। आप इमेजिन करो कि आप अपनी गर्लफ्रेंड को डेट पे लेके जाते हो और आपकी जेब में दस रुपए भी नहीं है, कैसे कैसी डेट होगी वो? तो बिना पैसे के एक डेट भी पॉसिबल नहीं है। थोड़ा आगे आ जाओ, रिलेशनशिप को और बढ़ाते हैं। आपकी शादी हो गई, शादी के बाद आप घूमने जा रहे हो, पैसा तब भी इंपॉर्टेंट है। अल्टीमेटली हर चीज में, लाइफ के किसी भी पार्ट में, किसी भी सीक्वेंस में पैसा एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। मैं आज बात कर रहा हूँ अपनी कहानी, मेरा जो इवॉल्विंग रिलेशनशिप रहा है पैसे के साथ, बचपन से लेके जवानी तक और आज जहां मिडिल एज में मैं हूँ। It started with a very no relationship kind of a state, फिर उसके बाद एक कॉम्प्लिकेटेड रिलेशनशिप बना और आज भी ये रिलेशनशिप इवॉल्व हो रहा है। तो ये पूरा जो रिलेशनशिप की जो कहानी है जीरो टू थर्टी सेवन, आज इसी पे बात कर रहा हूँ और बता रहा हूँ कि कैसे मेरे माँ बाप बचपन में कहा करते थे कि उत्कर्ष, पैसा जो है वो हाथों की मैल होती है। आपने भी सुना होगा, हो सकता है आपके भी बड़े बूढ़ों ने ये आपको बताया हो। मैं इससे एग्री नहीं करता, क्योंकि मैं सोचता हूँ कि अगर पैसा हाथों की मैल होती है तो मेरे हाथ थोड़े मैले ही रहे तो अच्छा रहेगा, बट पैसा उससे बहुत इंपॉर्टेंट है। हम सोचते हैं कि पैसा खुशी नहीं खरीद सकता, लेकिन पैसा वो हर चीज़ खरीद सकता है जिससे आपको खुशी मिलती है। Hi, this is Utkarsh Narang and welcome to another video on the IgnitedNeurons channel. अब आज बात कर रहा हूँ पैसे की, जरा तीस साल पीछे लेके चलता हूँ। मुझे याद है जब पाँच से दस साल की एज हुआ करती थी, बहुत ही एक डेलिकेट एज होती है, राइट? उस एज में आपकी नई नई चीज़ें आप सीख रहे होते हैं, आपके अंदर एक क्यूरियोसिटी होती है, आप क्वेश्चन करते हैं चीज़ों के। तो हम सोचते हैं कि उस टाइम में शायद पैसे और हमारा रिलेशनशिप बनना शुरू हो जाता है। वेल, मेरे केस में वो एक ऐसी स्टेज थी जब मेरा और पैसे का कोई रिलेशनशिप नहीं था। मुझे बिल्कुल नहीं याद कि मुझे कोई गुल्लक वगैरह दी गई थी या या मैं कोई मंथली पॉकेट मनी उस एज पे रिसीव करता था जो मैं इकट्ठी कर करके चीज़ें खरीदना चाहता था। ऐसा कुछ भी नहीं था। हाँ, वो ज़रूर होता था कि बर्थडे या कहीं पे जब कोई फैमिली वाले आ जाएं, कोई मासी बुआ ताया चाची आ जाएं, तो वो सगन दे देते थे जो लेके बड़ी खुशी मिलती थी। मुझे याद है मॉम डैड समझाते थे कि बेटा जब कोई पैसे दे तो पहले दो बार मना कर दिया करो। और मैं सोचता था क्यों मना करूँ, घर आती हुई लक्ष्मी को क्यों ठुकराऊँ मैं, आ रही है तो उसको ले लेना चाहिए ना। बचपन से ये सोच थी दिमाग में।
बहुत शुरू की बात है, पाँच या छः साल का मैं था और मेरे चाचा के घर में कंप्यूटर हुआ करता था। मैं उनको thank you बोलना चाहता हूँ इस वीडियो के थ्रू, क्योंकि उनके उस इनिशियल एक्सपोजर के कारण मैं कंप्यूटर करना सीख पाया था। जब उनके घर हम जाते थे संडे के संडे या किसी के आ, महीने में एक दो बार, तो मुझे बहुत खुशी मिलती थी उस पर ड्राइंग बना के, उस पर अलग अलग सॉफ्टवेयर यूज़ करके। और मैंने कभी ये नहीं सोचा कि एक इतना महंगा कंप्यूटर, वो तो कंप्यूटर इंजीनियर थे, कि इतना महंगा कंप्यूटर हमारे घर में कभी हो पाएगा। और फिर थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ, एक ऐसी मोमेंट थी जब मैंने अखबार में एक ऐड देखी, एक कंप्यूटर की ऐड देखी जिसपे देखते ही जैसे लव एट फर्स्ट साइट होता है ना, देखते ही मेरा दिल आ गया। उस कंप्यूटर की कीमत थी I think forty nine thousand nine hundred ninety nine. Ad में बड़ा बड़ा लिखा था कि ये एकदम brand new computer for this much money. अब उस टाइम में, ये बात है कुछ उन्नीस सौ चौरानवे पचानवे की, nineteen ninety four ninety five में बहुत मुश्किल था for any parent to give fifty thousand rupees for a computer, क्योंकि एक पाँच सात साल के बच्चे को क्या क्या पता है कि कंप्यूटर क्या होता है। अब उस मोमेंट में मैं सोचता हूँ कि अगर मुझे पॉकेट मनी दी गई होती या मुझे समझाया गया होता कि उत्कर्ष पैसे के साथ तुम्हारा क्या रिलेशनशिप होना चाहिए, तो वो लोग मुझे कहते कि अपने आप अपनी पॉकेट मनी इकट्ठी करो और अपने लिए कंप्यूटर खरीद लेना। तो मैं अगर इमेजिन भी करूँ कि अगर सौ रुपये महीना भी मिले तो भी पचास महीने यानी कि चार साल लगते मुझे वो एक कंप्यूटर खरीदने के लिए। बट उससे एक ऐसा रिलेशनशिप फॉर्म होता पैसे के साथ जो शायद मैं समझ पाता कि पैसे की क्या वैल्यू है और पैसा कमाना कितना मुश्किल है। बट मेरे माँ बाप ऐसे थे कि एक बार उनको पता चल जाए कि हमारे बच्चों को कुछ चाहिए तो वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते थे कि वो वो चीज़ अचीव करा सके। उन्होंने कुछ हफ्ते महीने बाद मुझसे बात करी कि कंप्यूटर क्यों चाहिए, तो मैंने उनको समझाया कि इससे मैं ऐसे ऐसे सीख पाऊंगा, इतनी इंप्रूवमेंट होगी, पढ़ाई में भी अच्छा हो जाऊंगा। मेरे पास सारे इंपॉर्टेंट रीजंस थे जो मैं उनको समझा पाया। चाहे करनी अल्टीमेटली मैंने ड्राइंग ही थी, बट मेरे पास सारे इंपॉर्टेंट रीजन थे। अब ये देखते हुए मेरे माँ बाप ने instead of giving me that motivation to manage my money, उन्होंने उसकी जगह ये कहा कि इसका एक सस्ता वर्जन है, हम क्यों ना वो खरीद लें। And that made me feel कि अगर आप एक बार कुछ डिमांड कर लेते हो, एक बार आप कुछ मांग लेते हो, तो आपको ये वरी करने की ज़रूरत नहीं है कि वो कितने की है, वो चीज़ आपकी, वो ड्रीम आपका फुलफिल हो जाएगा। अब इस कहानी से मैं अगर अभी अपनी प्रेजेंट स्टेट पे आऊँ, आ, मेरे बच्चों के साथ मेरा रिलेशनशिप जो मैंने और काम्या ने मेंटेन किया है वो बहुत डिफरेंट है। उनको हर थोड़े दिन में जब भी दादी नानी या कोई भी मेहमान हमारे घर में आते हैं तो उनको कोई ना कोई सगन मिल जाता है। आजकल तो वैसे ही वो टाइम है कि आप अपनी दाद अपनी जैसे मेरी चाची की अगर मैं बात करूँ तो हम उनसे साल में एक आध बार मिलते हैं, तो जब भी बच्चे मिलते हैं तो उनको सगन ज़रूर मिलता है। उन्होंने वो धीरे धीरे गुल्लक में इकट्ठा किया है और आप यकीन मानिए उनकी जो गुल्लक है, मेरी मॉम ने उनको मंगा के दी, वो गुल्लक भी ए टी एम जैसी है। वो इतनी कंप्यूटराइज्ड गुल्लक है कि वो उसमें नोट डालते हैं और रोल के अंदर चला जाता है। But that money is now empowering my children. एक बार की बात है, हम ये डिस्कस कर रहे थे कि उनको अपने रूम में एक टी वी चाहिए था। मैंने और वाइफ ने क्लियरली मना कर दिया कि आपको टी वी अभी नहीं मिल सकता। मेरा बड़ा बेटा ऑनलाइन देख के आया कि टी वी कितने का है। उन दोनों ने अपनी गुल्लक में से पैसे निकाले और वो पैसे हमें ला के दे दिए कि ये रहे हमारे पैसे, आप हमें वो टी वी ले दो।
अब यहाँ पर एक तरीके से वो बिगड़ भी रहे थे मेरे हिसाब से तो कि अपने रूम में टीवी क्यों चाहिए, बट उनकी वो एम्पावरमेंट देख के मैं और वाइफ रुक नहीं सके। हमने उनसे वो पैसे लिए और उनको वो टीवी दे दिया। तो जब भी वो उस टीवी को देखते हैं वो प्राउडली कहते हैं कि ये टीवी हमने अपने पैसों से खरीदा है और हमने अपने आप खरीदा है। अल्टीमेटली उन पैसों का सोर्स कोई भी हो, बट उनके लिए एक एम्पावर्ड स्टेट ऑफ माइंड है। और हम चाहते हैं एज एज पेरेंट्स that हम उनके साथ ये रिलेशनशिप ज़रूर मेंटेन कर सकें कि उनको इसी एज से समझ आए कि पैसा कमाना भी मुश्किल है, उसको बचाना भी मुश्किल है, लेकिन फिर उसके साथ जब आप कुछ खरीद पाते हैं तो एक बड़ी एम्पावर्ड स्टेट ऑफ माइंड होती है। अब इस जीरो टू टेन वाली स्टेज में जब कोई पॉकेट मनी नहीं मिलती थी, जब ये नहीं सिखाया गया कि पैसे को कैसे मैनेज करना है, तो my relationship with money was no relationship. याद है मुझे कि उसके बाद एक ऐसी स्टेज आई जब आप ग्यारह बारह साल के होते हो तो कुछ पेरेंट्स सौ दो सौ रुपये देने शुरू कर देते हैं। अब वो सौ दो सौ रुपये उस टाइम बहुत बड़े होते थे, क्योंकि आप वो दो सौ रुपये लेके उनको जब सेव करते थे और आप एक स्टेज पे पहुंच जाओ कि आपके पास पाँच सौ हज़ार रुपये हैं, तो ऐसा लगता था कि you are the richest person in the world. आप अमीर महसूस करते हो उस हज़ार रुपये से। मुझे आज भी याद है कि दिसंबर की छुट्टियों की बात है और पच्चीस दिसंबर को मेरे को एक नया वीडियो गेम लेके दिया गया था। तो जब वो वीडियो गेम लेके दिया गया था तो वीडियो गेम की अपनी कुछ कॉस्ट थी, राइट? तो उसके साथ जब मैंने पूछा कि ये सीडी कितने की आएगी, तो वो सीडी कुछ पाँच सौ रुपये की थी। क्रिकेट नाइन्टी फाइव की सीडी थी, ये भी मुझे याद है। अब वो सीडी खरीदना, दरियागंज की मार्केट में मैं मॉम डैड घूम रहे थे, वो सीडी खरीदना बहुत मुश्किल काम था, क्योंकि अभी तुमने वो वीडियो गेम खरीद दी उत्कर्ष, तुम्हारे पेरेंट्स ने तुम्हें एक बार भी कुछ नहीं कहा, as a Christmas gift, new year gift लेके दी थी। अब तुम उनसे अगर एक और सीडी भी मांगोगे तो मना तो नहीं करेंगे, बट शर्म आनी चाहिए ना। तो वहां पर रिलेशनशिप फॉर्म होना शुरू हुआ money के साथ कि जो अपने पैसे आपको मिले हैं उनको आपने जब सेव किया है तो वो मोमेंट है कि आप उससे कुछ खरीद सकें। तो मैंने मॉम डैड को बड़ी हिम्मत करके कहा कि मेरे पास घर में मेरी गुल्लक में कुछ पैसे हैं, ये पाँच सौ रुपये की गेम मेरे को बहुत अच्छी लगती है, क्या मैं ये ले सकता हूँ? उस सीडी को मैं पकड़ के इतना खुश था कि मैंने आज अपने पैसों से एक चीज़ खरीदी है अपने लिए जिसको मैं अब इंजॉय कर सकता हूँ। ये होता है money को सेव करके उससे एक एम्पावर्ड स्टेट फील करने, जो मैं अपने बच्चों का बता रहा था कि कैसे उन्होंने टीवी खरीदा और वो हर रोज उसके लिए प्राउड होते हैं। मैंने वो पाँच सौ रुपये की सीडी खरीदी। बीस साल में दुनिया कितनी बदल गई है। मैं पाँच सौ रुपये की सीडी में खुश था और वो बीस हज़ार के टीवी में खुश थे। अब ये सेम चीज़ अगर मैं अपने बच्चों की बात करूं, जो मुझे लगता है कि मैं उस समय नहीं कर पाया, वो ये था कि मेरा relationship with money was to save it and then to use it, but never to grow it. पैसे को कैसे बढ़ाना है ये मुझे उस स्टेज पे नहीं सिखाया गया था। शायद वो टाइम ऐसा था कि जब माँ बाप इतना इन्वेस्टमेंट के बारे में या शेयर मार्केट के बारे में ऐसी चीज़ें बच्चों से नहीं करते थे, मुझसे भी नहीं करी गई थी। बट आज जब मेरा बड़ा वाला बेटा इस बार उसका जब बर्थडे आएगा वो बारह साल का हो जाएगा, तो मैं और वाइफ उससे बात करना चाहते हैं कि whatever money you are saving, अगर उसको तुम गुल्लक में ही रखोगे तो उस पर तुम्हें कोई इंटरेस्ट नहीं मिल रहा, तुम उससे कुछ नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर तुम उसको इन्वेस्ट करना सीखते हो तो उस इन्वेस्टमेंट से तुम उस पैसे को बढ़ा सकते हो।
आप ही इमेजिन करिए कि अगर एक बच्चे के लिए वो दो सौ रुपये कहीं इन्वेस्ट करता है और दो सौ रुपये चार सौ रुपये हो जाते हैं दो महीने में, वो दो महीने में डबल हुए पैसे उसके लिए कितने बड़े होंगे। उस स्टेज पे वो ये भी सीखेगा कि अगर वो दो सौ रुपये इन्वेस्ट किए और वो आधे हो गए हैं और सौ रुपये बन गए हैं, तो भी उसका जो हर्ट है, लेकिन उसका जो रिस्क टेकिंग एबिलिटी है उसमें कितना वेरिएशन आएगा। तो ये एक ऐसी स्टेज थी I would say दस से पंद्रह साल वाली, जब वो छोटे छोटे money मिलता था, दो सौ तीन सौ रुपए की पॉकेट money मिलती थी, जब मेरा रिलेशनशिप बनना शुरू हुआ money से कि money is difficult to earn, harder to save, but जब आप पैसे खर्च पाते हो तो उससे जो सेटिस्फैक्शन आती है वो बड़ी अच्छी होती है। आगे बढ़ता हूँ, मैं इमेजिन करता हूँ कि आज के बच्चों से जब मैं बात करता हूँ, सोलह सत्रह साल के बच्चे हों, वो इतने विजनरी होते हैं। मुझे याद है मेरे मामा की बेटी के एक बर्थडे पार्टी में गया था और वहाँ पर उसका एक स्कूल फ्रेंड था। मैंने उससे पूछा कि तुम क्या करते हो? उसने कहा मैं ऐप्स बनाता हूँ आई स्टोर के लिए। मेरा मुंह खुला का खुला रह गया। सोलह सत्रह साल की उम्र में तुम कोड करना जानते हो, तुम ऐप्स बनाना जानते हो। मैं अगर बीस साल पहले जाऊं, जब मैं सोलह सत्रह साल का था, <laughs> मतलब दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं, इससे ऊपर तो कोई एम ही नहीं था लाइफ का। माँ बाप ने यही समझाया था कि टेंथ बोर्ड कर लो बेटा तो लाइफ सेट है, बारहवीं बोर्ड कर लोगे तो लाइफ और भी सेट है। और उसके बाद क्योंकि पेरेंट्स डॉक्टर थे तो डॉक्टर बनना ही एक मेन फोकस था। अब ये वो वाली स्टेज थी जब जो हमारी पॉकेट money होती है थोड़ी बढ़ जाती है। पॉकेट money दो सौ रुपये से I think हज़ार पंद्रह सौ रुपये तक पहुंच गई थी। अब वो हज़ार पंद्रह सौ रुपये अगेन ऐसा लगता है कि अब तो लाइफ में कोई दिक्कत ही नहीं है, पंद्रह सौ रुपये महीना मिल रहे हैं, इसमें तो मैं सारी दुनिया खरीद सकता हूँ। तो स्कूल में जाके कैंटीन में खाना, या जब कॉलेज शुरू हुआ तो कैंटीन में खाना वगैरह और दोस्तों के साथ घूमना, ये सब आसान होता गया। मुझे आज भी याद है कि वो हज़ार पंद्रह सौ रुपये काफ़ी लगते थे, लेकिन फिर भी मैं सेव करने में रुकता नहीं था। मैं उस टाइम कोई ब्रांडेड कपड़े पहनने का शौक नहीं रखता था, क्योंकि मुझे ऐसा लगता था कि अगर कोई भी अच्छा कपड़ा मैं पहन लूँगा तो वो ब्रांडेड हो जाएगा। कॉलेज की बात है, जब कॉलेज फर्स्ट ईयर में हम गए तो वहाँ पर पहली बार था कि मैं ऐसी टी शर्ट्स पहन के जाता था जिनके ऊपर कुछ स्क्रिप्ट लिखी होती थी। वो एक एक मुझे बड़ी कॉमन याद है कि I was born intelligent but education ruined me. और ये सब बहुत स्टाइलिश चीज़ें लगती थी उस टाइम में, क्योंकि जो कॉलेज में और लोग थे वो देखते थे अरे उत्कर्ष बड़ी स्टाइलिश चीज़ें पहन के आ रहा है। वो कोई ब्रांडेड टी शर्ट नहीं थी। अल्टीमेटली मैं मोनेस्ट्री जाता था या सरोजिनी नगर की मार्केट में तीन सौ चार सौ रुपये की जीन्स लेके मैं ऐसे समझता कि मैंने लीवाइस की दो हज़ार वाली जीन्स पहनी है। ये रिलेशनशिप जो इवॉल्व हो रहा था पैसे के साथ कि पैसे को बचाना और पैसे को संभाल के यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप था। किसी भी मोमेंट मैंने ऐसा कभी कुछ नहीं किया कि पैसे को मैंने ओवर स्पेंड किया हो या पैसे को मैंने यूटिलाइज सही तरीके से ना किया हो। बट उसमें ये ज़रूर मैं ऐड करूँगा कि पैसे को इन्वेस्ट करना या पैसे को बढ़ाना आज भी नहीं आया था। सोलह से बीस बाईस साल की उम्र तक भी कभी भी पेरेंट्स से ये डिस्कशन नहीं हुआ कि कहाँ आप इन्वेस्ट कर सकते हो, चाहे वो स्टॉक्स हो, चाहे वो एफ डीज हो, चाहे वो म्यूचुअल फंड्स हो, कुछ भी।
क्योंकि हमने वो चीज़ नहीं देखी थी या पेरेंट्स ने हमसे वो डिस्कस नहीं किया था ओपनली। अब अगर मैं आज के टाइम में आऊँ, जो मैंने नहीं सीखा वो मैं अपने बच्चों में कैसे शिफ्ट देखना चाहूँगा, तो मैं चाहूँगा कि जब जब हमारे बच्चे सोलह से बाईस साल की एज में हो तो उनको पता होना चाहिए कि कैसे वो अपना अकाउंट यूज़ कर सकते हैं। मुझे याद है शायद पहली बार बैंक ही मैं अपनी शादी के बाद गया होऊंगा, which was so strange कि as a sixteen year old, eighteen year old मैंने कभी बैंक देखा ही नहीं था, कभी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। I don't want my kids to have that kind of relationship with money. मैं चाहूँगा कि वो समझें कि पैसे को आप कैसे बढ़ा सकते हो, पैसे को आप कैसे यूटिलाइज कर सकते हो। तो जो गलतियाँ इन अ वे मैंने करी थी वो मैं उनके साथ हो ये नहीं चाहता। अब उस एज तक, अट्ठारह बीस साल की एज तक मैंने पैसे कमाने का कभी नहीं सोचा था। और मुझे याद है अभी लास्ट ईयर हमारी सोसाइटी में दिवाली मेला था। उस दिवाली मेले में रियान ने और उसके एक फ्रेंड ने मिलके एक स्टॉल लगाया था, जिसमें उन्होंने तीन गेम्स लगाई। उन्होंने एक इन्वेस्टमेंट मेरे से और जो रियान के फ्रेंड थे उसके फादर से ली थी, पाँच सौ पाँच सौ रुपये की इन्वेस्टमेंट। उससे वो चॉकलेट्स और सारा सामान खरीद के लाए थे। तीन घंटे की मेहनत के बाद जब उन्होंने साढ़े सात सौ या आठ सौ रुपये कमाए थे उस दिन पर हेड, उस पैसे से, उस फर्स्ट कमाई से Riyan was so happy. That's the kind of relationship I want them to develop, that they understand कि अल्टीमेटली पैसा खुद कमाना है, पैसा कमाना मुश्किल ही रहेगा, लेकिन उस पैसे को आप कमा के यूटिलाइज करोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। अब इस स्टेज में जो मैंने सीखा वो ये है कि पैसा और आपका कॉन्फिडेंस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल नहीं है। अगर आप बहुत अमीर नहीं है या बहुत पैसा नहीं है आपके पास, तब भी आप अपना बेस्ट दुनिया में दे सकते हैं, आप अच्छे लग सकते हैं, आप अच्छे तरह कॉन्फिडेंस से अपनी पर्सनैलिटी को मेंटेन कर सकते हैं, जिससे आप जो इम्पैक्ट दुनिया में डालेंगे वो बहुत ही पॉजिटिव होगा। चलते हैं अगली स्टेज पे। अब ये वो स्टेट है जहां पर कॉलेज की पढ़ाई खत्म हो रही है और टाइम आने वाला है फर्स्ट जॉब का, टाइम आने वाला है पहली कमाई का। मुझे आज भी बहुत विविडली याद है, मेरे फादर फिजिशियन हैं तो उनका क्लिनिक हुआ करता था और उनके साथ ही मैंने अपना क्लिनिक स्टार्ट किया था। जब मैंने एक महीना पूरी मेहनत से पेशेंट्स देखे, उस महीने के एंड में मेरी कमाई टोटल I think तीन हज़ार रुपये आई थी। और मैंने अपने फादर को कहा, इतने तो आप मेरे को पॉकेट मनी भी दे देते थे, मेरे को इतनी पढ़ाई आपने इस मोमेंट के लिए कराई कि मैं तीन हज़ार रुपये महीना कमा सकूं। तब उन्होंने मुझे समझाया था कि be patient with your money. अगर तुम पैसे के पीछे भागना शुरू कर दोगे, तुम सोचते रहोगे कि पैसा कब आएगा, कैसे आएगा, कितना आएगा, क्यों आएगा, तो थोड़ा सा मुश्किल स्टेट हो जाता है। वहाँ पे उन्होंने वो बात भी शेयर करी थी कि जो आपका पैसे के साथ रिलेशनशिप है वो ऐसा होना चाहिए कि जितनी चादर है उतनी ही टांगे पसारो। अब ये सुन के मैं उस टाइम तो समझ गया कि चलो ठीक है, पेशेंट रहते हैं, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या होता है, बट मैं फुल्ली सेटिस्फाइड नहीं था। उस टाइम में एक ऐसा भी मोमेंट थी जब मुझे एक जॉब के लिए ऑफर आया था। वो जॉब सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक एक हॉस्पिटल में थी और वहाँ पर जो टोटल सैलरी मिलनी थी महीने की वो कुछ ग्यारह या बारह हज़ार रुपये थी। अगेन मेरे लिए बहुत शॉकिंग था कि एक दस ग्यारह हज़ार रुपये के लिए आप सारा दिन काम कैसे कर सकते हो। अगर मैं उससे अपनी पर आवर वैल्यू डिराइव करता तो वो मेरे लिए बहुत कम आ रही थी। पच्चीस दिन महीने में रोज आठ घंटे, और अगर उसको ग्यारह हज़ार डिवाइड करो तो क्या क्या बचेगा। सो ये जो रिलेशनशिप पैसे के साथ था वो इस तरीके से इवॉल्व होना शुरू हुआ कि ज़रूरी नहीं है कि आप जितनी मेहनत करो आपको उतना ही पैसा मिले। आपको अंदर वो स्किल्स डेवलप करने हैं जिससे आप अल्टीमेटली जो आप अभी कमा पा रहे हो उससे आप उस पैसे को बढ़ा सको। शेयर मार्केट में भी कुछ करीबन वही टाइम था, दो हज़ार आठ का I think जो डिबैकल हुआ था, जो रिसेशन था, उस टाइम मैंने देखा कि कैसे मार्केट कंप्लीटली क्रैश हो गई थी। उस टाइम वो भी टाइम था जब मेरी और काम्या की शादी हुई, तो मैंने काम्या के फादर को भी ऑब्जर्व किया। He was a investor in in stock markets and वो अपने पैसे को बढ़ाना समझते थे। तो ये सारे जो जो एक्सपोजर्स थे मेरे, मेरी काम्या के साथ जो कॉन्वर्जेशंस हुआ करती थी, मेरे फादर से, मेरे फादर इन लॉ से, इन सब में पैसे के उस रिलेशनशिप को पिवट पॉइंट था। जब मुझे ये समझ आ गया कि अल्टीमेटली पैसे को बढ़ाने के लिए सिर्फ अगर आप सारी ज़िंदगी मेहनत करते रहोगे तो उससे आप अमीर नहीं हो सकते, उससे आप प्रोडक्टिवली पैसे को गेन नहीं कर सकते। You have to find a way that you employ others, you make your money grow, and that's the only way that you can make enough money to have a good life. अब ये वो वाली स्टेज भी है जब जब मैं अपना क्लिनिक चला रहा था, तो मैं जिस एक एरिया में था वहाँ पर मैं कुछ सौ डेढ़ सौ रुपये घंटा चार्ज करता था। मुझे मौका मिला एक ऐसे पेशेंट के यहाँ जाने का जहाँ पर साउथ दिल्ली में वो थे, और जितनी बड़ी मेरे पीछे दीवार है उतना बड़ा उनके घर में झरना था, झरना like literal waterfall in his house. अब मैं वहाँ जाके जब बैठा, उनके जो नौकर थे, फुली ड्रेस्ड नौकर ने मुझे बिठाया, मेरे आगे एक चाय की प्याली आई। पेशेंट अभी तक मैंने नहीं देखा है, उनको पता भी नहीं है कि मैं डॉक्टर वर्थ it हूँ या नहीं, लेकिन मेरे पास स्किल्स थे। अब जो पेशेंट आए तो उन्होंने ट्रीटमेंट कराया, ट्रीटमेंट से वो बहुत खुश हुए। जैसे ही मैं ट्रीटमेंट के बाद पेमेंट के लिए पूछने लगा तो मैंने कहा एट हंड्रेड रुपीज़। आधे घंटे के मैंने आठ सौ रुपये मांगे, और उस टाइम मुझे भी यकीन नहीं था कि वो देंगे या नहीं देंगे, क्योंकि मैं अंदर से तो डिफरेंट माइंडसेट से आया था ना। बट उस मोमेंट में उन्होंने वो एट हंड्रेड रुपीज़ दिए, and from one fifty rupees an hour my rate went to eight hundred rupees for thirty minutes. वो जो रियलाइजेशन थी कि पैसा एक ऐसी चीज़ है जो बहुत ही सब्जेक्टिव है, सबके लिए पैसे की जो डेफिनेशन है बहुत अलग है। अगर आपके अकाउंट में सौ रुपये हैं तो अलग डेफिनेशन होगी, अगर आपके अकाउंट में एक करोड़ है तो अलग डेफिनेशन होगी। अल्टीमेटली अगर मुझे लगता है मेरे को अपने स्किल्स पे विश्वास है तो मुझे उनसे मांगना चाहिए और मुझे उनसे वो रेट मांगना चाहिए जो मुझे सही लगे। अब यहाँ पे वो स्टेज है जब मैं नौकरी चेंज करने वाला था, जब मैंने ये सोच लिया था कि मैं करियर चेंज करूंगा, from being a physiotherapist to now going to a corporate job. No clue, मेरे को नहीं पता था मेरे पास कौन से स्किल्स हैं, लेकिन मैं सीख के गया था कि ये मैं कर सकूंगा, ऐसे करूंगा, वो करूंगा। अल्टीमेटली जो उस टाइम भी इंपॉर्टेंट फैक्टर था वो money था, कि आप जितना पैसा अभी कमा रहे हो आप उससे कम में काम करना कई बार नहीं चाहोगे। कई बार ऐसा भी कहा जाता है कि अगर आप कम कमाते हो लेकिन सीखते ज़्यादा हो तो that's also great work to do, great job to have. But मेरे लिए मुझे पता था कि अगर मैं जितना कमा रहा हूँ उतना नहीं कमा पाऊंगा तो मेरी लाइफ डिस्टर्ब हो जाएगी, मेरी लाइफ इस तरीके से अनसेटल हो जाएगी जो मैं नहीं करना चाहता था। तो आफ्टर अ सक्सेसफुल इंटरव्यू जो मैंने फाउंडर को कहा कि जब उन्होंने पूछा कि what is your salary expectation, तो मैंने क्लियरली कहा जितना मैं अभी कमाता हूँ मुझे उतनी सैलरी एक्सपेक्टेशन है। मैंने ज़्यादा नहीं रेज किया क्योंकि मैं एक नए डोमेन में जा रहा था, मेरे स्किल्स जो थे वो एक नई जगह अप्लाई होने वाले थे, लेकिन I knew that I want at least that amount of money. ये वो भी स्टेज थी जब सत्ताईस अट्ठाईस साल की एज पे मैंने फाइनली इन्वेस्टमेंट शुरू कर दी थी। इस फेज की जो लर्निंग है वो ये है कि Ultimately I was very late to investing. I think मुझे अट्ठारह बीस साल में कहीं ना कहीं इन्वेस्टिंग शुरू, किसी भी टाइप की इन्वेस्टिंग वो शुरू कर देनी चाहिए थी। मैंने कहीं छब्बीस अट्ठाईस पे जाके करी। अब मैं रिवाइंड तो नहीं कर सकता, बट मैं ये ज़रूर सोचता हूँ कि अब नहीं तो कब। तो इसलिए जो भी स्टेज पे आप शुरू कर सकते हैं, I think it's it's a fair point. Finally आता हूँ अभी ऑलमोस्ट प्रेजेंट डे पे, दो साल आगे पीछे ले लेते हैं इसको। जब मैंने दो साल पहले जॉब छोड़ी, आपको मैंने भी बताया, जब मैंने फिजियोथेरेपी से एक नए डोमेन में गया तो I asked for a similar salary. But when you go out from a job to an entrepreneur, then आप एक्स सैलरी से जीरो सैलरी पे जाते हो। I still remember जनवरी में जब वो घंटी नहीं बजती कि सैलरी कितनी क्रेडिट हुई है आपके अकाउंट में, बहुत मुश्किल मोमेंट होती है। But I was then confident कि मैं अपने जो स्किल्स हैं उनको यूज़ करके कहीं ना कहीं वो पैसे कमा पाऊंगा। सो, जब मैं इस नई जॉब में था तो यहाँ पर मेरे को बहुत बार बाहर जाने का मौका मिला। जब मैं न्यूयॉर्क में पहली बार गया था, मुझे आज भी याद है कि एयरपोर्ट पे जो ट्रॉली होती है इंडिया के एयरपोर्ट्स पे वो फ्री मिलती है, वहाँ पर उसको स्वाइप करने के लिए भी छः डॉलर की कॉस्ट थी। बट क्योंकि मेरे पास दो बैग्स थे, मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं था। बट I multiplied, उसका six into seventy, four twenty rupees. इससे अच्छा तो खुद ही बैग उठा के चले जाओ। ये फर्क था mindset on how I was tackling money. बाहर निकले, पानी की बॉटल ली, तीन डॉलर की पानी, एक सौ अस्सी रुपए, दो सौ दस रुपए की पानी bottle, how can that be possible? जो इनिशियल फर्स्ट टूर था वो बहुत मुश्किल था। उस टाइम में मेरा हर दिमाग बार बार कैलकुलेट कर रहा था कि आप डॉलर को रुपीस में कन्वर्ट करो और अब आप ये चीज़ परचेज करना चाहते हो या नहीं चाहते हो। जब मैं बार बार बाहर गया और मैंने काम किया वहां पर, तो मुझे समझ आने लगा कि ये पैसे की वैल्यू है, उनके पैसे की वैल्यू हमारे पैसे की वैल्यू से हायर है। And so I don't have to every time do this calculation, क्योंकि अगर मैं वो कैलकुलेट करता रहता तो लाइफ जीना बहुत मुश्किल काम था। अब इस कैलकुलेशन को रिवर्स में मैं कई बार सोचता हूँ, आज बहुत अच्छी कंपनीज हैं जो इंडिया में बनी है लेकिन बाहर काम कर रही हैं। तो सपोज करिए कोई ऐसा इंसान है जो एक मार्केटिंग एजेंसी चलाता है, या कोई ऐसा है जो किसी को बाहर कोई ऐसी सर्विस प्रोवाइड कर रहा है जो इंडिया से बहुत अच्छे से हो पाती है। अगर वो उस काम के इंडिया में पाँच हज़ार रुपये लेता है और वो बाहर जाके उसी काम के पाँच सौ डॉलर लेता है, आप खुद कैलकुलेट कर लीजिए कितना फ़र्क होता है। That is when my relationship with money evolve further, कि अल्टीमेटली आपको अपने टाइम की और आपको अपने काम की वैल्यू को बढ़ाना है। अगर आप अभी किसी चीज़ के सौ रुपये लेते हो, पाँच सौ रुपये लेते हो, आप उसको कैसे मल्टीप्लाई कर पाओगे? यहाँ पे वो वाला एग्जाम्पल जो साउथ दिल्ली में वो जो पेशेंट थे जिन्होंने मेरे को आठ सौ रुपये दिए थे, वो भी दिमाग में आता है। So ultimately at this stage what I would say is my relationship with money still stays complicated. I live one day at a time. मेरे को कल का कुछ नहीं पता होता ना, मैं चिंता करता हूँ। मैं हर रोज़ पूरी तरह जीना चाहता हूँ, वो मेरे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। I make sure that I ask money wherever possible to a level जहाँ पे मैं अपने टाइम की जिस तरीके से वैल्यू करता हूँ, मेरे लिए ये चीज़ बहुत ज़रूरी है और हमेशा ज़रूरी रहेगी। इन्वेस्टमेंट्स के लिए I am ten years late but still on that path, सीख रहा हूँ मैं अभी जैसे आप सीख रहे हैं। फाइनली पैसा एक ऐसी चीज़ है जिसका वो जो हम चद्दर वाला एग्जाम्पल देख रहे थे ना कि टांगे उतनी पसारो जितनी चद्दर है, मेरा ये मानना है कि आप नई चद्दर भी खरीद सकते हो। मेरा ये मानना है कि आप एक दूसरी चद्दर लेके उसमें सिलवा भी सकते हो। The decision, the mindset stays yours. आपको उसको कैसे अप्रोच करना है, कैसे उसको बढ़ाना है, ये कंप्लीटली आप पे निर्भर है और किसी पे नहीं।
I hope आप अपने रिलेशनशिप को पैसे के साथ इवॉल्व करा पाएँ। मेरी जर्नी अलग रही है, आपकी बहुत अलग होगी, बट अगर कुछ अच्छा है तो कमेंट में जरूर डालिए। हम पढ़ना चाहते हैं कि आप कैसे सोचते हैं पैसे के बारे में। IgnitedNeurons on a mission to touch a billion lives positively. आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब हमारे मिशन में हमारा साथ देता है। So why don't you go ahead and do that.